अच्छा एक मिनट रुको, मैं करती हूँ कॉल, होल्ड क्या है? आंटी जी, क्या मैं आपकी गाड़ी साफ कर सकता हूँ? नहीं, मुझे नहीं करवानी, कोई ज़रत नहीं है, जाओ यहां से प्लीज करवा लो कितने पैसे लेगा? आंटी जी, आप पैसे मत देना, मुझे भूख लेग रही है, तो आप थोड़ा था, खाना दे देना चलो ठीक है, एक काम करो रुको रुको, पहले खाना ही खालो तुम, फिर साफ कर देना आंटी जी, पहले मैं साफ कर लेता हूँ, उसके बाद मैं खालूँगा हाँ, ठीक है कर दे आंटी जी, आप देख लीजिए, गाड़ी अच्छे से साफ हो चुकी है ठीक है, एक मिनट गाड़ी तो काफी अच्छे से साफ कर दी तुमने, अच्छा रुको ये लो, ये लो तुम्हारा खाना धन्यवाद आंटी जी रोटी है, चलो, रख लेता हूँ इसको थैले में डाल लेता हूँ अरे, ये क्या कर रहे हो? अभी थोड़े दिर पहले तो कह रहे थे, तुम्हें बहुत तेज़ बूक लगी है? फिर जब मैंने तुमसे ये पूछा, कि चलो अभी खा लो, तो तुमने कहा कि नहीं, मैं काम करके खाऊंगा और फिर तुम अब खा भी नहीं रहे हो, तुम कर क्या रहे हो? अंटी जी मैं घर जाके खा लूँगा एक काम करो, तुम अभी बैटके खा लो, अगर खतम हो गया, तो मैं और लाके दे दूँगी अंटी जी ऐसा है कि मेरी मा है न, उनकी तबित खराब है, मैं तबी उनके लिए खाना लेकर जा रहा हूँ क्योंकि सरकारी अस्पताल से दवाईया तो मिल गई लेकिन डाक्टर ने बोला है कि खाली पेट दवाईया नहीं खाने मैं तब ही उनी के लिए खाना लेने आया था ऐसी बात है रुको फिर अभी चलो पहले तुम कुछ खा लो ठीक है आंटी एक काम करो तुम यहां खाना खतम करो मैं गाड़ी से और चीज़े लेकर आती हूँ और वो ऐसी चीज़ें जो जल्दी खराब भी नहीं होंगी और तुम अपनी मम्मी को आराम से खिला देना ठीक है ठीक है ये लो बेटा ये कुछ चीज़ें मेरे पास थी जो तुम्हारी मम्मी के लिए अच्छी रहेंगी ये ले जाओ धन्यवाद आंटी जी आपने मेरे जैसे गरीब की मदद की आपको भगवान भला करे बेटा धन्यवाद तो तुम्हारा जो तुमने मुझे मौका दिया अपनी मदद करने का और गरीब होने के बाद भी तुम्हारी मम्मी ने तुम्हे ऐसे संसकार दिये है जो हम जैसे को कभी नहीं मिल पाए अपना ध्यान रखना और अपनी मम्मी का भी